राहूल जी, डॉक्तर मनमोहन सीन जी, एंटोनी जी, गुलाम नभी जी, खारगे जी, सभी उपस्थित नेतगन, भायों और बहनों, सबसे पहले मैं हमारे नए अध्याक्ष राहूल गांदी को बधाई देना चाहती हूँ. मैं उनका अभिनांदन करती हूँ और उन्हें सुपकाम नए देती हूँ. उन्होंने बहुत ही चुनोती पुर्ण समय में ये जिम्मेदारी सम्हाली है. हम सभी को उनके नित्रीत्व में पूरी तरह मिल जूल कर समुईक तोर पर काम करना चाहिए. ये समय अपने नीजी अहम और अपनी अकंगशाओं के बारे में सोचने का नहीं है. ये वक्त तो ये देखने का है कि हम सभी हम में से एक एक व्यक्ती पार्टी के लिए क्या कर सकता है. आज तो केवल एक ही एक ही बात माईने रखती है कि जिस महान पार्टी से हमारा इतना पुराना नाता है उससे किस तरह से और मजबूत किया जाए जिस से बर्तमान चुनाथियों का सामना किया जा सके और पार्टी को जीत मिल सके. पार्टी की जीत देश की जीत होगी. पार्टी की देश की जीत होगी. कांग्रेस सिरस्ट एक राजनीतिक दल नहीं है बलकि कहीं आगे की सोच है. कांग्रेस हमेशा से एक अंदोलन रही है. कांग्रेस हमारे राष्टिय जीवन का 133 वर्षों में इसलिए अभिना अंग है. क्योंकि इसमें लोगों को संपुर्ण भार्टिय संस्कृति की तस्फीर दिखाई देती है. आज सबसे महत्वपूर्ण बात यह हैं कि कांग्रेस नए अध्यक्ष के नित्रित्व में वब पार्थी बने जो एक बार फिर हमारे देश का भुनियादी अजेंदा थे करे. कांग्रेस वब पार्थी बने जो एक बार फिर हमारे देश की विविद्धा भरे समाज के सभी वर्गों की उम्मीदों और अकंचाओं की नुमायनगी करे. कांग्रेस वब पार्थी बने जो एक बार फिर देश के राजनीति और सर्वजैनिक संबाद की सुत्रदार बने. चालिस वर्ष पहले चिकमंगलूर में इंदीरजी की शांदार जीत ने देश की राजनीति को पलात कर रख दिया और कांग्रेस एक बार फिर शक्तिशाली पार्थी बन कर उबरी. मुझे पूरा विश्वास है कि अगले कुछ महीनों में करनाता की विदान सबाचनाओं में अमारी पार्थी का एक बार फिर ऐसा ऐसा शांदार प्रडर्शन हो जिससे देश की राजनीति को एक नए दिशा मिले. कुछराथ, राजस्तान और मध्य प्रडेश में हमारे आहाल के परडर्शन से पता चलता है कि जो लोग जो लोग देश की राजनीसी से हमारे अस्तित्व को मिताना चाते थे उन्हें ये भी अंदाज नहीं था कि अभी भी लोगों के दिलों में कांग्रेस पार्टी के लिए कितना घहरा सम्हाथ है. सद्धाब. साथियो, मुझे दो दाशक तक कांग्रेस अध्याक्ष रहने का गौरव मिला. राजनीती में मेरे प्रवेश का कारण आप सभी जानते ही हैं. परिस्तितियों ने मुझे सर्वजैनिक जीवन में आने के लिए त्रेरित किया. एक ऐसी दुनिया में जिसमें मैं कभी नहीं आना चाहती थी. लेकिन जब मुझे एसास हुआ कि पाती लगतार कमजोर होती जा रहे हैं और हमारे बुनियाद उसूल खत्रे में हैं. तब कांग्रेस जनों की भवनाओं की कद्र करते हुए मैंने कांग्रेस के नित्रिच्व को सम्हाला. आप में से एक एक प्यक्टी के सद्वा समझ और समर्तन ने मुझे शक्ती दी. आज जब मैं मुड कर तीछे देखती हूँ, तो मुझे याद आता है कि हमारी पार्टी ने लोगों का बहोसा फिर से जीतने के लिए द्रेड संकल्प के साथ कितनी मेहनत की है. एक एक कादम बढ़ाकर हमने उन्नीस सो अथानवे से दो हजार चार के बीच बहुत से राजों में कांग्रिस की सरकार बनाए. इन सरकारों की उपलब्दियों ने पार्टी को मजबूत बनाया, इससे पार्टी को होस्ला और ताखत मिली. उन्नीस सो अथानवे में पच्मडी के चिंतन सीविर में हुई चर्चा के दोरान आमराय बनी थी की कांग्रिस को दूसरे दलों से गदबंदन नहीं काम करना चाहिए. लेकिन इसके बाद के पाच साल में बदलते राचनेतिक महौल के साथ दो हजार तीन के शीमला शीविर में हमने समान विचरदारा वाले दलों के साथ मिलकर काम करने का निर्ने लिया. इसे 2004 में वह मंजिल हासिल की जो लोगों को असंभाव लग रहा था. केंद्र में कांग्रेस ने डाक्तर मन मोहन सिंजी के नित्रीतों में यूपिये की सरकार बनाए. उस दोरान हम अपने संकल्पों के प्रती पूरी तह समर्पीत रहें और बहुत सी कामियावियां हासिल की. यही वज़े हैं कि 2009 में हमें और भी बड़ा जनदेश मिला. हमारी यूपिये सरकार के समय देश की अर्थ व्यवस्ता प्रधान मंत्री दॉक्तर मन मोहन सिंजी के नित्रीत्व में देश की अर्थ व्यवस्ता तीजी से आगे बढ़ी. आर्थिक व्रिग्दी की दर अभी तक के सबसे उचिस्तार पर रही. देश वासियों के सशस्तिकारन की कई एतिहासी और क्रांतिकारी योजनाएं लागु हुई, कानून बनाएं गए. महात्मा गांधी नरेगव, वन अधिकार, भूमी अधिग्रहन, शिक्षा, स्वास्तिय और भोजन का अधिकार, सूचना का अधिकार जैसे कनूनों से करोरो करोरो लोगों की जिन्दगी में बदलाव आया. यह आर्थिक सुदारों को एक घारा समाजिक अर्थ देने की हमारी पार्टी की प्रतिबादता का पड़िनाम था. आज यह देखकर मुझे अफसोसी नहीं बलकि बहुत दुख होता है कि इन सभी कार्यक्रमों और युजनाओं को मोधी सरकार कमजोर कर रही है, उन्हें नजर अंदाज कर रही है. पिछले चार साल में कांग्रेस को टबाख करने के लिए अहंकारी और सत्ता के नशे मतमस्त सरकार ने कोई का सर बाखी नहीं रखी. साम-दाम-दान-भेच का खुला खेल चल रहा है, लेकिन सत्ता के हंकार के आगे कांग्रेस ना तो कभी जुखी है और ना कभी जुखेगी. उल्टे मोदी सरकार के ताना शहीत और तरीकों, संविदान की उपेक्षा, संसत का अनादर, उनकी विबजनकारी विचरदारा, विपक्ष के किलाब परजी मुकद में लगाना और मीडिया को सताना जैसे शद्यांतर का परदफास करने में, कांग्रेस आगे रहे कर संगार्ज कर रही है. प्रदान मंती मोदी और उनके सयोग्यों के जूटे, फरजी दावो, प्राद और ब्रस्तचार का, हम सबूतों के साथ खुलासा कर रहे हैं. लोग अब समझ गहे हैं कि 2014 के सब का साथ, सब का विकास मैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा जैसे उनके बादें, सिर्फ और सिर्फ द्रामे बाजी और वोट हत्याने के तारे हैं. और वोट हत्याने की 40, कुर्सी हत्याने की 40, मैं उन राज्यों के अपने कर्यकरताओं की सच्चे दिल से तारिज करना चाहती हूं, जहां कांगरेस सत्ता में नहीं है, वहां हर तरह के अत्याशार जेल कर और तमाम तक्लीफ उठाखर भी कांगरेस के हमारे साथी, राज्यों सरकारों के अपरादों और उनकी असफलताव को उजागर करने के लिए खुब संगर्श कर रहे हैं. साथियों, यह हमारी कांगरेस पार्टी ही है, जो हर हाल में लोगों से जुड़ी रहती हैं, उनके साथ खरी रहती हैं. यह हमारी कांगरेस पार्टी ही है, जो अन्याएक के खिलाफ आवाज उताती हैं और संगर्श में आगे रहती हैं. यह हमारे कांगरेस पार्टी ही है, जिसने राष्टर निर्मान से सबसे ज्यादा योगदान किया है. आज जब कांगरेस के लंबे, शानदार और प्रभावशाली इतिहास का एक नया अध्याए शुरू हो रहा है, एक कतोर संगहर्श भी हमारे सामने हैं. कांगरेस अध्याक्ष और हम सबी के सामने जो चुनोतिया है वह मामूली नहीं हैं. उसका हम सब को ड़ट कर मुखाबला करना होगा. हमें ऐसे भारत बनाने के लिए संगहर्श करना है, जो सत्ता के बैसे मुख्थ हो, जो सत्ता की मनमानी से मुख्थ हो, एक ऐसा भारत जिसमें हर व्यक्ति के जीवन की गरिमा बनी रहे. पक्षपात मुख्थ भारत, प्रतिशोड मुख्थ भारत, अहकार मुख्थ भारत, इसके लिए, इसके लिए एक एक कंग्रिस जान को हर बलिदान देने के लिए तयार रहना है. इसलिए आज हम कंग्रिस के नय अध्याक्ष रहूल गांडी के नित्रीत्व में पूरे आत्म विश्वास के साथ एक दुरेर प्रतिग्या करें, कि ऐसा भारत बनाने के लिए, हम हर संगार्ष करेंगे, हर कुर्बानी देंगे, और कंग्रिस को कम्याबी की बुलंदी पर लेके जाएंगे. आप सब दो बहुत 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 धन्यवाद, धन्यवाद जैहिन! अधरी श्रीपती सोरिया गादी जी के इससे इतिहासी के और पूर्जा से उत्परोथ सम्मोधन के लिए मैडम का बहुत बहुत धन्यवाद है.